नमस्कार, मैं अजय केडिया आप सबका स्वागत करता हूं एक नई commodity cotton oil seed cake. पिछले कुछ दिनों में हमने देखा कॉटन ऑयल सीड केक में भारी तेजी आई है। हमने पिछले साल प्राइजेस को बारह सौ का लेवल छूने के बाद प्राइजेस में एकाएक काफ़ी अच्छी तेजी आई, जो हमने बत्तीस सौ का भी लेवल छुआ। बट पिछले एक हफ्ते में हमने देखा बत्तीस सौ छूने के बाद फिर से प्राइजेस में दो हज़ार नौ सौ नौ सौ पचास तक का लेवल आता है और वॉलेटिलिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है। तो आज हम चार्ट की जुबानी में देखेंगे कॉटन ऑयल सीड केक के आउटलुक। सबसे पहले MOLTOL यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। एग्री नॉन एग्री commodity एवं रिपोर्ट और विश्लेषण के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एवं बेल के बटन को जरूर दबाइए ताकि हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। वीडियो पसंद आने पे उसे लाइक और पसंद शेयर जरूर कीजिए। सबसे पहले अगर कॉटन खल की अगर हम तीन क्वार्टर की अगर बात करें तो पहले क्वार्टर में भी हमने देखा प्राइजेस में करीबन साढ़े उन्नीस परसेंट की तेजी आई। क्वार्टर टू की अगर बात करें तो साढ़े सत्रह परसेंट की तेजी आई। क्वार्टर थ्री में भी हमने सवा बारह से साढ़े बारह परसेंट की तेजी क्रूड कॉटन ऑयल में आते हुए देखी है। इनॉल यहाँ पे अगर हम देखें तो ओ आई में हम कंटिन्यू फॉल आते हुए देख रहे हैं। जो ओ आई सत्तावन हज़ार का था, यहाँ पे हमने इकतालीस, इकतालीस से बत्तीस, जो कहीं ना कहीं दर्शाता है कि मार्केट में शॉर्ट कवरिंग था। इस शॉर्ट कवरिंग के चलते प्राइजेस में ये भारी तेजी आई है। पिछले अगर तीन क्वार्टर की बात करें तो नीचे में हमने करीबन उन्नीस सौ पंद्रह का भाव और जबकि ऊपर में हमने करीबन बत्तीस सौ तक का भी लेवल हमने आते हुए देखा है। सबसे पहले कॉटन खल की अगर बात करें तो इंडिया सबसे बड़ी प्रोड्यूसर कंट्री है। कंजम्पशन वाइज भी देखें तो इंडिया सबसे बड़ी कंजम्पशन करती है, बट जो कंजम्पशन साइड है वो आने वाले दिनों में और बढ़ सकता है। जिस ढंग से हमने देखा पिछले पंद्रह साल में इंडिया की जो मिल्क प्रोडक्शन है वो करीबन five point five three percent C A G R से बढ़ रही है और जबकि लास्ट तीन साल की अगर बात करें तो वो करीबन टू परसेंट के ग्लोबल की अगर बात करें, ग्लोबल मिल्क प्रोडक्शन जो करीबन two point zero nine percent से बढ़ रहा है, जो कहीं ना कहीं दर्शाता है कि आने वाले दिनों में भी इंडिया की जो ग्रोथ रेट है मिल्क प्रोडक्शन में वो अच्छी रहेगी और cattle feed demand continue maintain रहेगी। जबकि हमने इसको कॉटन खल को अदर वेराइटीज़ में भी यूज़ होते हुए देखा है। कुछ स्टडीज़ चल रही है जो बताता है कि कॉटन खल को एक्वा फीड में और ह्यूमन कंजम्पशन या फर्टिलाइजर में भी यूज़ किया जा सकता है। अगर ऐसा कुछ होता है तो डेफिनेटली इसकी कंजम्पशन बढ़ जाएंगे आने वाले दिनों में और भाव को और अच्छा सपोर्ट मिल सकता है। अगर पूरे प्राइस परफॉर्मेंस की बात करें तो यहाँ पे हमने कॉटन खल को कॉटन के साथ कंपेयर किया है। आप देख सकते हैं दो हज़ार चौदह ऑनवर्ड्स हमने इससे पहले भी दो हज़ार सोलह सत्रह के बीच में कॉटन खल के प्राइजेस में काफ़ी अच्छी तेज़ी देखी थी, फिर वापस हमने गिरावट सेम वैसा ही तेज़ी दिखाने के बाद अब मार्केट थोड़ा सा कॉशियस लेवल पे पहुंच चुका है। आप देख सकते हैं जो स्प्रेड है कॉटन खल और कॉटन के बीच में काफ़ी बड़ा हो चुका है। इससे पहले ये स्प्रेड हमने दो हज़ार सोलह सत्रह में देखा था कि ये स्प्रेड काफ़ी बढ़ गया था।
कुछ की हाईलाइट्स की अगर बात करें कॉटन खल की, तो पिछले एक साल में करीबन हमने नब्बे परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी कॉटन खल में आते हुए देखी है। जिस ढंग से हमने देखा कि माल के शॉर्टेजेस की वजह से प्राइजेस में काफ़ी अच्छा गेन आया है और साथ में डिमांड कंटिन्यू बढ़ते जा रही है। साथ में हमने इसके विपरीत देखा है कॉटन के प्राइजेस में एक फॉल आया है, क्योंकि ग्लोबल स्लो डाउन के चक्कर में डिमांड बिल्कुल नहीं आ पा रही है और पर्याप्त स्टॉक होने की वजह से हमने कॉटन के प्राइजेस में एक फॉल बनते हुए देखा है। यू एस डी ए ने भी अभी जो प्रोडक्शन फोरकास्ट है वो कॉटन का बढ़ाया है वन पॉइंट सेवन फाइव परसेंट से, जो कहीं ना कहीं कॉटन के प्राइजेस पे एक दबाव कंटिन्यू मेंटेन रखेगा। जबकि कॉटन सीड की अगर प्राइजेस की बात करें तो इसमें हमने एक अच्छी खासी तेज़ी आती हुई देखी है और साथ में हमने देखा कि मेज़ की भी यूसेज बढ़ती है, बट इस बार मेज़ की जो एरिया है उसमें काफ़ी बड़ी गिरावट आने की वजह से जो डिमांड रहेगी वो घूम फिर के फिर से कॉटन खल में ही रहेगी। इसकी वजह से हमने ये प्राइजेस में अच्छी खासी तेज़ी आते हुए देखी है। आ, सामने फेस्टिवल सीजन स्टार्ट हो जाएगा, डिमांड आने वाले दिनों में और बढ़ सकती है। और जैसे पहले भी मैंने कहा था कि डेयरी सेक्टर जो इंडिया में ग्रो हो रहा है एनुअली, इससे पहले हमने देखा कि लॉन्ग टर्म में अच्छा ग्रोथ है, बट एनुअली की अगर बात करें तो सिक्स पॉइंट फोर परसेंट से एनुअली ग्रोथ है, जबकि ग्लोबल ग्रोथ जो है वन पॉइंट सेवन है, जो कहीं ना कहीं कॉटन के कॉटन खल की जो डिमांड है वो इंटैक्ट रखेगी। साथ में गवर्नमेंट ने भी कुछ प्रोजेक्ट्स किक स्टार्ट किए हैं जो कहीं ना कहीं डिमांड को इंटैक्ट रखेगी। कॉटन के बैलेंस शीट की बात करें तो ऑलरेडी हम देख चुके हैं कि इस बार बिगनिंग ऑफ स्टॉक अच्छा रहा है, but overall stock to consumption ratio अभी भी स्टेबल है। तो इसके ऊपर इन डिटेल नहीं जाते हुए, क्योंकि ऑलरेडी ये डिस्काउंटेड है मार्केट में और प्राइजेस में, इसकी वजह से हमने एक स्टेबिलिटी के साथ वीकनेस भी आते हुए देखी है। कॉटन खल की अगर बात करें तो इससे पहले हमने देखा था कि जो बिगनिंग ऑफ the stock था उसमें काफ़ी भारी तेज़ी थी, करीबन बढ़त थी दो सौ परसेंट की। इसकी वजह से दो हज़ार अठारह में हमने प्राइजेस को ग्यारह सौ अस्सी का लेवल छूते हुए देखा था, बट अब जाकर इसका जो एंडिंग स्टॉक है उसमें पचास परसेंट से ज़्यादा की गिरावट आने की वजह से हमने प्राइजेस को फिर से बत्तीस सौ का भी लेवल बनते हुए देखा। ओवरऑल हम अगर देखें तो जो बैलेंस शीट है वो ऑलरेडी पॉजिटिव दिखा रही है और ऑलरेडी हमने काफ़ी बड़ी रैली प्राइजेस में बनते हुए देख चुके हैं। आइए अब चार्ट के जरिए हम देखते हैं कॉटन खल का आउटलुक। ये वीकली चार्ट है जो करीबन दो हज़ार अठारह से स्टार्ट होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक हार्मोनिक पैटर्न फॉर्म हुआ था जो पच्चीस जून को एक बाइंग सिग्नल ट्रिगर किया था। इसके बाद प्राइजेस एक पर्टिकुलर पैटर्न में चलते हुए करीबन एक महीना लगा इसको और एक अगस्त दो हज़ार उन्नीस को प्राइजेस ने करीबन बत्तीस सौ रुपये का भाव छुआ, जो करीबन उन्नीस परसेंट का जंप रहा प्राइजेस था जब छब्बीस सौ अस्सी छब्बीस सौ अस्सी से लेकर बत्तीस सौ दस का जो लेवल था, जिसमें हमने उन्नीस परसेंट की तेजी आती हुई देखी। अब प्राइजेस पिछले एक हफ्ते से ये एक बड़े दायरे में ट्रेड कर रहा है, बत्तीस सौ से लेकर तीन हज़ार के लेवल के बीच में। तो एज लॉन्ग एज मुझे लगता है ये लेवल वीकली बेस पे होल्ड है, प्राइजेस ये दो सौ ढाई सौ रुपये के अंदर ही ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा। शॉर्टेजेस की वजह से हो सकता है अगर ये मार्केट बत्तीस सौ बीस का लेवल तोड़े तो एक बार जा सकता है चौंतीस सौ से चौंतीस सौ पचास के बीच में, बट ये लेवल जो रहेगा वो सस्टेनेबल नहीं रहेगा। बट इसके विपरीत जिस ढंग से हम देख रहे हैं कि सितंबर में अराइवल सीजन चालू हो जाएगा और भाव बढ़ने की वजह से आ, किसान भाई दूसरे अल्टरनेट की भी खोज कर रहे हैं और बारिश में जनरली हम crop other green veg green fodders भी मिल जाते हैं। तो I think यहाँ पे कंसर्निंग रहेगा। तो हमारी सलाह रहेगी कि अगर बत्तीस सौ तैंतीस सौ के बीच में अगर भाव मिलता है तो यहाँ से लॉन्ग से प्रॉफिट बुक करके धीरे धीरे कम करना चाहिए। अगर प्राइजेस ने तीन हज़ार का लेवल तोड़कर होल्ड कर गया तो I think prices को जो सपोर्ट मिलेगा वो दो सौ डे मूविंग एवरेज का मिलेगा, जो इनिशियल सपोर्ट रहेगा अट्ठाईस सौ पिचहत्तर का। और अगर ये लेवल भी तोड़ देता है तो हमें लगता है कि प्राइजेस में गिरावट का रूप बन सकता है, जो नीचे में छब्बीस सौ चालीस से छब्बीस सौ पचास तक का लेवल बन जाएगा, जो इससे पहले हमने रैली चलते हुए स्टार्ट होते हुए देखी। इंडिकेटर्स की बात करें तो इंडिकेटर भी थोड़े थोड़े ओवरबॉट होने चालू हो चुके हैं। वहीं अगर हम एक तीन छः महीने के आउटलुक की बात करें तो एक महीने का जो आउटलुक है जिसमें हमें लगता है सत्ताईस सौ से चौंतीस सौ का रेंज रहने की उम्मीद है। तीन महीने में छत्तीस सौ में भी अगर कोई बड़ा एक्सट्रीम केसेस हुआ तो, जबकि नीचे में हमें लगता है चौबीस सौ से लेके इक्कीस सौ तक के लेवल अगले तीन से छः महीने में देखने मिल जाएंगे। टेक्निकल इंडिकेटर्स की बात करें तो आर एस आई अड़सठ के करीब पहुंच चुका है, जो कहीं ना कहीं धीरे धीरे ओवरबॉट में आना चालू हो गया। बाकी इंडिकेटर भी एज ऑफ now buying है, बट ओवरबॉट पोजिशनिंग मार्केट में अभी भी दिखा रहा है। साथ में अगर हम मूविंग इंडिकेटर्स की बात करें तो इनिशियली जो मूविंग एवरेज में जंप मारा था इसकी वजह से सेलिंग प्रेशर थोड़ा बहुत दिख रहा है मार्केट में, बट एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जो फॉल आना है वो हमें लगता है तीन हज़ार के नीचे अगर प्राइस सस्टेन करता है तो ही हम देख पाएंगे। R S I sixty five, C C I sixty four, M A C D एक सौ बीस, तो यहाँ पे इंडिकेटर ओवरबॉट में जरूर दिखा रहे हैं, बट एक्सट्रीम केसेस नहीं है, तो हो सकता है सौ सवा सौ पॉइंट की तेजी कभी भी दिखे तो वहाँ से लॉन्ग से निकलना चाहिए। सीजनलिटी की अगर बात करें तो सीजनलिटी में कॉटन खल में हमने अगस्त में हमेशा तेजी देखी है, जबकि इसके विपरीत सितंबर में आप देख सकते हैं दो हज़ार ग्यारह के बाद आज तक हमेशा गिरावट का रुख रहा है। तो अगस्त मंथ में जो भी हाई मारता है, let it be बत्तीस सौ, let it be चौंतीस सौ, इस हाई पे हमें लॉन्ग से निकल जाना चाहिए, क्योंकि सितंबर हिस्टोरिकली काफ़ी बड़ा मंदी का पीरियड रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पे तीन महीने की जो गेंस है वो एक ही महीने में गायब होती हुई दिखाई दे रही है। तो अगस्त महीने का जो भी हाई बनता है इसमें आप लॉन्ग से निकलने की चेष्टा कीजिए, सितंबर में आपको अच्छे भाव डाउन साइड में मिल सकते हैं।
वहीं अगर कॉटन की बैलेंस शीट की बात, सीजनलिटी की बात करें तो इसमें हमने पहले भी देखा है कि प्राइजेस के अंदर अगस्त महीने से ही गिरावट का रुख आ जाता है जो नवंबर तक चलता है। तो हमें लगता है कॉटन में गिरावट का रुख कंटिन्यू चलता हुआ दिखाई देगा। मानसून हम जिस ढंग से जानते हैं, एक अगस्त तक देखा जाए तो जुलाई में डेफिसिट काफ़ी ज़्यादा था, बट अगस्त में ये फुलफिल हुआ है। As of now cotton sowing area जो है वो स्टेडी पेस से बढ़ रहा है और इस बार देख रहे हैं कि पाँच परसेंट के ईयर ऑन ईयर सोइंग बढ़ी है। तो ओवरऑल कहीं पे कोई ऐसा थ्रेट नहीं है, सोइंग एरिया बढ़ा है जो कहीं ना कहीं कॉटन के प्राइसेस पे दबाव रखेगा। ओवरऑल अगर हम सारांश की बात करें तो हमने देखा कि ये क्वार्टर में हमने करीबन साढ़े बारह परसेंट का भाव बढ़ते हुए देखा कॉटन खल में। जिस ढंग से शॉर्टेजेस है।